दोस्तों कहते हैं जिनको इज्जत देकर चांद तक पहुंचाते हैं, जिनको इज्जत देकर चांद तक पहुंचाते हैं जनाब, वो ही हमें एक दिन तारे दिखा जाते हैं। नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त नवीन, एक बार फिर से स्वागत करता हूं Kosi Study यूट्यूब चैनल के एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में DELED बीएड Entrance Exam 2020 को टारगेट करने के लिए स्पार्क से सेट प्रैक्टिस चौथा लेकर के आए हैं। इससे पहले हम लोगों ने तीन सेट को क्लियर कर रखे हैं। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो पीछे जा कर के ज़रूर देख लीजिएगा, या फिर नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो प्रतिदिन शाम सात बजे चलती है, तो प्रतिदिन शाम सात बजे आ जाइए। कभी-कभी टेक्निकल समस्या के कारण या फिर कुछ डिस्टर्बेंस के कारण जो है समय पर वीडियो नहीं आ पाती है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। आज के इस वीडियो में जीके, जीएस और मैथ के जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उनको देखेंगे। केवल और केवल एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से जो भी क्वेश्चन है केवल उन्हीं क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। जीके में आ जाएगा आपका जितना भी आर्ट्स का क्वेश्चन है, और साइंस में आ जाएगा साइंस का क्वेश्चन जो आपका साइंस से पूछा जाता है, और मैथ से क्वेश्चन जो आपका कंपटीशन लेवल का होता है। तो टेंथ स्टैंडर्ड ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, लेकिन वो कंपटीशन का क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले दोस्तों आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। हमारे नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए। और अगर आप हमारे ग्रुप ज्वाइन होना चाहते हैं तो ज्वाइन हो जाइए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। कोई अगर आप पर्सनल मैसेज करना चाहते हैं तो आप पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, वहां पर आप एडमिन को मैसेज कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है दोस्तों, सामान्य अध्ययन से आपको बताना है, और कमेंट भी आप सभी थोड़ा फास्ट करते चलिएगा। अपने उद्गम स्थल में गंगा नदी जानी जाती है किस नाम से? कमेंट दोस्तों करना है आपको। और जो भी नए साथी जुड़े हैं वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, जिससे आपके फ्रेंड्स भी आपके साथ लाइव आ जाए तो मज़ा आ जाएगा। तो आपको बताना है अपने उद्गम स्थल में गंगा नदी जानी जाती है किस नाम से? मंदाकिनी नाम से, अलकनंदा नाम से, हुगली नाम से, या फिर भागीरथी नाम से जानी जाती है। दोस्तों अपने उद्गम स्थल में गंगा नदी जो है अलकनंदा के नाम से जानी जाती है, तो बी इसका सही जवाब हो जाएगा। गंगा नदी का उद्गम गंगोत्री के पास गोमुख हिमानी है, जो कि समुद्र तल से आपको पता है कि उनचालीस सौ मीटर की ऊंचाई से है।
और अगर बात करें तो यह बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिरती है। गंगा वास्तव में भागीरथी एवं अलकनंदा दोनों नदियों के नाम इसमें जो है सम्मिलित नाम है, ठीक ना। तो यहाँ पर भागीरथी अलकनंदा दोनों हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो आपको लेना है उद्गम स्थल में गंगा नदी जानी जाती है, तो इस कंडीशन में आपको बी लेना है अलकनंदा नाम से। आगे है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना राउरकेला स्टील प्लांट को बिजली प्रदान करती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना राउरकेला स्टील प्लांट को बिजली प्रदान करती है? सभी ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों। हीराकुंड बांध परियोजना जो है ये राउरकेला स्टील प्लांट को बिजली प्रदान करती है, तो ध्यान में रखिए बी सही जवाब हो जाएगा। आगे है दोस्तों, एक खगोलीय एकक क्या कहलाता है? एक खगोलीय एकक जो है आपको बताना है कि क्या है। सूर्य एवं पृथ्वी के मध्य दूरी, पृथ्वी एवं चंद्रमा के मध्य दूरी, पृथ्वी एवं मंदाकिनी के मध्य की दूरी, या फिर पृथ्वी एवं ब्रह्मांड के मध्य की दूरी। क्या होगा फ्रेंड्स? दोस्तों खगोलीय एकक जो होता है ये होता है पृथ्वी एवं सूर्य के बीच की दूरी होती है, तो ध्यान में रखिए। और इसे खगोलीय आप सभी जानते हैं, अगर आप टेंथ क्लास में फिजिक्स पढ़े होंगे, उसके कुछ VVI क्वेश्चन को देखे होंगे तो आपको ये क्वेश्चन जरूर मिला होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के केंद्र पर अत्यधिक तापमान के बावजूद भी आंतरिक कोर पिघली हुई अवस्था में नहीं है, बताना है क्यों नहीं है। पृथ्वी के केंद्र पर अधिक अत्यधिक तापमान है, उसके बावजूद भी इसका आंतरिक कोर जो है पिघला हुआ अवस्था में नहीं है, आपको बताना है कि क्यों नहीं है। कोर का गलन बिंदु अत्यधिक है, कोर गैसों से भरा हुआ है, केंद्र पर अति दाब चट्टान के गलन बिंदुओं को बढ़ा देता है, या फिर कोर ऊष्मा के प्रति अप्रवेश्य है। आपको बताना है कि कौन सा कारण उचित होगा। दोस्तों पृथ्वी के केंद्र पर अति दाब चट्टानों के गलन बिंदु को क्या करता है, बढ़ा देता है, तो सी सही जवाब हो जाएगा। आगे है दोस्तों, कानपुर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता कौन था? कानपुर में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता कौन था? नाना साहेब, तात्या टोपे, कुंवर सिंह या फिर लक्ष्मीबाई।
दोस्तों नाना साहेब नाना साहेब जो है कानपुर से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व कर रहे थे। ये सही जवाब हो जाएगा। आगे है दोस्तों, हैनस्वांग वे भारत भ्रमण किया था। हैनस्वांग भारत भ्रमण किया था, किसके शासनकाल में भारत भ्रमण किया था? चंद्रगुप्त के शासनकाल में, हर्षवर्धन के, या फिर अशोक के, या फिर कनिष्क के शासनकाल में भारत भ्रमण किया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत बार दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है। दोस्तों सही जवाब हो जाएगा हर्षवर्धन के शासनकाल में हैनस्वांग भारत भ्रमण किया था। स्वतंत्रता की पहली लड़ाई लड़ी गई। स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहाँ लड़ी गई थी? दोस्तों सही जवाब हो जाएगा मेरठ में लड़ी गई थी। डी सही जवाब हो जाएगा। किस निम्नलिखित में बताना है किस अवधि में पंचवीं पंचवर्षीय योजना लागू नहीं की जा सकी थी? किस अवधि में पंच पांचवी पंचवर्षीय योजना जो थी लागू नहीं की जा सकी? सभी डेट आपके स्क्रीन पर है। दोस्तों पंचवीं पंचवर्षीय योजना एक अप्रैल, कब? एक अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को शुरू हुई थी और जो मूल रूप से 31 मार्च उन्नीस सौ उनासी ईस्वी को समाप्त होनी थी, ठीक ना। उन्नीस सौ उनासी ईस्वी को समाप्त होनी थी ये उन्नीस सौ उनासी ईस्वी को, लेकिन शुरू कभी उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। ध्यान रखिए दोस्तों, इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज आते हैं। उसके बाद जो है 1977 में जनता सरकार के गठन के पश्चात हुआ क्या, इस योजना को एक वर्ष पहले अर्थात 31 मार्च 1978 ईस्वी को पूर्ण कर दिया गया। इसका मतलब उनासी समय था, अठहत्तर को ही पूर्व कर दिया गया। इसके बाद अगर कहें तो व्यवहार में चार वर्षीय चार वर्षीय योजना ही रह गई थी। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। पंचवर्षीय योजना थी लेकिन एक वर्ष पहले ही इसे समाप्त कर दिया गया था, तो ये चार वर्षीय योजना हो जाएगी। तो यहाँ पर उन्नीस सौ चौहत्तर होगा, यहाँ पर गलत है, उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उनासी, लेकिन 1978 में ही ये क्या हुआ, समाप्त हो गया। तो ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। आगे है, एशिया के देशों में किस देश का सर्वप्रथम औद्योगिकीकरण हुआ था या फिर औद्योगिकीकरण में विकास हुआ था? एशिया के देशों में कौन सा देश का सर्वप्रथम औद्योगिकीकरण विकास हुआ था बताइए? भारत, चीन, थाईलैंड या फिर जापान?
दोस्तों सही जवाब हो जाएगा जापान का औद्योगिकरण हुआ था। आगे है, गरीबी हटाओ का नारा किस भूतपूर्व प्रधानमंत्री ने दिया था? गरीबी हटाओ का नारा किस भूतपूर्व प्रधानमंत्री ने दिया था? दोस्तों सही जवाब हो जाएगा लाल बहादुर शास्त्री। इन्होंने गरीबी हटाओ का नारा दिया था। आगे है, एक दूसरे के सापेक्ष महाद्वीपों के संचालन के संचलन के तथ्य को प्रतिपादित करने वाला सबसे बड़ा सिद्धांत क्या है? बताइए। काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एक दूसरे के सापेक्ष महाद्वीपों के संचलन के तथ्य को प्रतिस्थापित करने वाला सबसे बड़ा सिद्धांत कौन सा है? दोस्तों अगर सही ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर हो जाएगा महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत, बिल्कुल सी सही जवाब हो जाएगा। आगे है, कौन सा देश को सफेद हाथियों की भूमि के नाम से जाना जाता है? बहुत ही दोस्तों इंपॉर्टेंट, सफेद हाथियों की भूमि के नाम से किस देश को जाना जाता है? दोस्तों थाईलैंड को जाना जाता है। आप सभी को पता होगा थाईलैंड जो है सफ़ेद हाथियों की भूमि के नाम से जाना जाता है। आगे है, भारत एवं अफगानिस्तान के मध्य सीमा रेखा को निर्धारित किया जाता है कौन रेखा से? कौन सी रेखा है जिसके माध्यम से भारत और अफगानिस्तान के मध्य सीमा रेखा को निर्धारित किया जाता है? दोस्तों डुरंड रेखा इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत अफगानिस्तान के बीच डुरंड रेखा द्वारा सीमा रेखा को निर्धारित किया जाता है। राजस्थान में स्थित पर्वतीय स्थल माउंट आबू प्रसिद्ध है किसके लिए? राजस्थान में स्थित पर्वतीय स्थल माउंट आबू प्रसिद्ध है किसके लिए? हिंदू मंदिर के लिए भी, जैन मंदिर के लिए भी, गुरुद्वारा मंदिर के लिए भी, या फिर बौद्ध मंदिर के लिए भी। दोस्तों सही जवाब हो जाएगा जैन मंदिर के लिए भी प्रसिद्ध है। तो ध्यान में रखिए इस बात को दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रेलवे के यात्री डिब्बे निर्मित होते हैं, रेलवे के यात्री डिब्बे निर्मित होते हैं वाराणसी में, चितरंजन में, या फिर पेराम्बूर में, या फिर कोचीन में। पुराना क्वेश्चन है दोस्तों। वैसे अब जो है मधेपुरा रेल कारखाना में रेल इंजन का निर्माण होता है, लेकिन यहाँ पर पूछा जा रहा है डब्बे निर्मित होते हैं।
दोस्तों, पेराम्बूर का नाम सुने ही होंगे। यहाँ पर जो है रेलवे के यात्री डब्बे जो होते हैं उनका निर्माण किया जाता है। औद्योगिक नीति प्रस्ताव 1956 में जोर जोर दिया गया। बताना है किस क्षेत्र के महत्व पर जो है जोड़ा गया है। औद्योगिक नीति प्रस्ताव 1956 में जोड़ा गया। पहला है सार्वजनिक क्षेत्र के महत्व पर, निजी क्षेत्र के महत्व पर, सार्वजनिक एवं विदेशी क्षेत्र के महत्व पर, या फिर निजी एवं सार्वजनिक क्षेत्र के अन्योन्य आश्रिता पर। क्या होगा फ्रेंड्स इसका सही जवाब? आप सभी थोड़ा फास्ट कमेंट कीजिएगा और जो भी हमारे नए साथी जुड़े हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक करते चलिएगा। अगर आपने लाइक अभी तक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। दोस्तों, सार्वजनिक क्षेत्र के महत्व पर औद्योगिक नीति प्रस्ताव को जोड़ा गया है तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा। मुद्रा और वित्त पर रिपोर्ट प्रकाशित होती है। मुद्रा और वित्त पर रिपोर्ट प्रकाशित होती है प्रत्येक पखवाड़े पर, माह पर, छः माह पर या फिर वर्ष भर में। दोस्तों, क्या होगा इसका सही जवाब? आप सभी को पता ही है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक चलती है ये जो है वित्तीय वर्ष, तो इसका सही जवाब हो जाएगा एक वर्ष के लिए होता है, डी सही जवाब हो जाएगा। भारत में आर्थिक विकास बाधित रहा मुख्य रूप से बिहार में, सॉरी भारत में आर्थिक विकास जो है बाधित रहा है मुख्य रूप से। पहला ऑप्शन है अनियोजित औद्योगिकरण के कारण, पश्चात सामाजिक विचार भाव के कारण, खराब अवस्थापना या फिर उसके साथ सुविधाओं के कारण, या फिर अपर्याप्त कृषिगत योजनाओं के कारण। दोस्तों बताना है भारत में जो है, भारत में औद्योगिकीकरण, भारत में औद्योगिकीकरण इस तरह से है, कुछ आर्थिक विकास बाधित रहा है, इसका मुख्य कारण क्या है? दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो यहाँ पर आपका हो जाएगा खराब अवस्थापना और ये सॉरी सुविधाओं के कारण जो है सी सही जवाब हो जाएगा। इसी के कारण भारत का आर्थिक विकास प्रभावित रहा है। आगे है, केंद्रीय सरकार को अधिकतम राजस्व प्राप्त होती है। केंद्र सरकार को अधिकतम राजस्व कहाँ से प्राप्त होती है? सीमा शुल्क से, आयकर से, कॉरपोरेशन से या फिर उत्पाद शुल्क से।
क्या होगा दोस्तों इसका सही जवाब? फास्ट कमेंट कीजिए दोस्तों। का इसका सही जवाब हो जाएगा उत्पाद मूल्य से। उत्पाद मूल्य से सबसे ज़्यादा केंद्र सरकार को बेनिफिट मिलती है, लेकिन फिर भी जो है उत्पाद शुल्क को नियंत्रित करने के लिए, यानी कि इसकी मात्रा को कह सकते हैं बढ़ाने के लिए कोई रोजगार जल्द से जल्द उपलब्ध नहीं कराई जा रही है। आगे है दोस्तों, हमारे देश के वर्तमान वित्त मंत्री कौन है? दोस्तों इस तरह से करंट अफेयर्स भी आपको पूछा जाएगा तो भ्रम में नहीं रहिएगा कि करंट अफेयर्स से क्वेश्चन नहीं रहेगा, आपको जरूर देखने को मिलेगा जीके में। तो आपको बताना है हमारे देश के वर्तमान वित्त मंत्री कौन है। तो वैसे तो ये पुराना क्वेश्चन है, तो अभी वर्तमान में निर्मला सीतारमन जी हैं, तो इसका सही जवाब हो जाएगा, अभी तो ऑप्शन में है नहीं। आगे है, बुद्ध चरित के लेखक कौन है? बुद्ध चरित के लेखक कौन है? दोस्तों इस तरह से बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन हम आप लोगों को बहुत करवा चुके हैं हिंदी के गद्य वाले क्वेश्चन में। दोस्तों अश्वघो अश्वघोष क्या हो जाएगा? अश्वघोष। बुद्ध चरित के लेखक कौन है? अश्वघोष हो जाएंगे। किस पाल शासकों ने बौद्धों के लिए प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की? काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। किस पाल शासक ने बौद्धों के लिए प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की? दोस्तों सही जवाब हो जाएगा धर्मपाल। धर्मपाल पाल वंश के थे और धर्मपाल शासक जो थे बौद्धों के लिए प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय स्थापित की थी। आगे है, खजुराहो में मंदिरों का निर्माण किस किसने किया था? खजुराहो में मंदिरों का निर्माण किया गया कन्नौज के राठौरों के द्वारा, बादामी के चालुक्यों के द्वारा, या फिर बुंदेलखंड के चंदेलों के द्वारा, या इनमें से कोई भी नहीं। क्या होगा दोस्तों इसका सही जवाब? और दोस्तों नालंदा विश्वविद्यालय कब बना था इसके बारे में आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और धर्मपाल जो थे नालंदा विश्वविद्यालय के खर्च के लिए कितना रुपया दिए थे ये भी कमेंट कीजिएगा। दोस्तों लगभग 200 गांव दिए थे और इसका ईस्वी आप सभी ज़रूर बताइएगा। इसका सही जवाब दोस्तों क्या होगा? दोस्तों ध्यान में रखिए, खजुराहो में जो मंदिर का निर्माण करवाया गया बुंदेलखंड के चंदेलों के द्वारा कराया गया, तो सी इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत के साथ व्यापार करने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? भारत के साथ व्यापार करने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? दोस्तों वो पुर्तगाली थे, डी सही जवाब हो जाएगा। भारत का प्रथम वायसराय कौन था दोस्तों? भारत का प्रथम वायसराय कौन था?
बहुत ही दोस्तों कन्फ्यूजियल क्वेश्चन है। भारत का प्रथम वायसराय पूछा है तो लॉर्ड केनिंग हो जाएगा, ठीक ना। उसके बाद तो गवर्नर जनरल आने लगे थे, तो अभी जो है फिलहाल इसका ए सही जवाब होगा। आगे है मौलिक कर्तव्यों को प्राप्त नहीं, मौलिक कर्तव्यों को प्राप्त नहीं किसी भी तरह की, मौलिक कर्तव्यों को प्राप्त नहीं है किसी भी तरह की सामाजिक स्वीकृति, नैतिक स्वीकृति, राजनीतिक स्वीकृति या फिर विधि विधिक स्वीकृति। कौन सा स्वीकृति मौलिक कर्तव्यों को प्राप्त नहीं है? दोस्तों आप सभी को पता है, पता है कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति के अनुशंसा पर संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन जो हुआ था 1976 में हुआ था। इसके द्वारा मौलिक कर्तव्यों की संविधान में जोड़ा गया था। तो भाग क में ध्यान में रखिए, भाग क में जोड़ा गया था। और अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद इक्यावन का क के तहत जो है रखा गया था और इसे रूस के संविधान से लिया गया था। मौलिक कर्तव्यों की टोटल संख्या कितनी है दोस्तों, इसे भी जान लीजिए, ग्यारह है। मौलिक कर्तव्यों की टोटल संख्या ग्यारह है। तो अब आपको बताना है कि मौलिक कर्तव्यों को प्राप्त नहीं है, क्या प्राप्त नहीं है। अगर सही जवाब की बात करें तो विधिक स्वीकृति प्राप्त नहीं है, तो डी सही जवाब हो जाएगा। आगे है राज्य के नीति निर्देशक तत्व प्रत्यक्षतः संबंधित है। इकोनॉमिक्स से दोस्तों ये आपका क्वेश्चन है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व प्रत्यक्षतः संबंधित है, राजनीतिक शास्त्र से है, इकोनॉमिक्स से नहीं। दोस्तों इसका सही जवाब हो जाएगा प्रस्तावना से संबंधित है। ध्यान में रखिए नीति निर्देशक तत्व जो है प्रस्तावना से संबंधित है। आगे है दोस्तों संघ के कार्यकारिणी, संघ के कार्यकारिणी कर संवैधानिक प्रमुख है। संघ के कार्यकारिणी कर संवैधानिक प्रमुख है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद एक साथ, या फिर प्रधानमंत्री या फिर भारत के मुख्य न्यायाधीश। क्या होगा दोस्तों सही जवाब? संघ के कार्यकारिणी कर संवैधानिक प्रमुख है। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो सही जवाब हो जाएगा राष्ट्रपति। क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति। ये जो हो जाए, हो जाएगा संघ के कार्यकारिणी कर के संवैधानिक प्रमुख होते हैं, राष्ट्रपति होते हैं। आगे है, क्या राष्ट्रपति एक मंत्री विशेष को हटा सकते हैं? बताइए, क्या राष्ट्रपति एक मंत्री विशेष को हटा सकते हैं या नहीं?
क्या होगा दोस्तों सही जवाब? नहीं या फिर कभी नहीं। केवल जबकि प्रधानमंत्री ऐसी सलाह देते हैं तो, या फिर हाँ तो यदि राष्ट्रपति सोचते हैं कि मंत्री अयोग्य हैं, या फिर यह स्पष्ट नहीं है कि राष्ट्रपति ऐसा कर सकते हैं या फिर नहीं। काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है, इसका जवाब क्या होगा? दोस्तों यहाँ पर जो पूछा गया है, क्या राष्ट्रपति एक मंत्री विशेष को, राष्ट्रपति जो है मंत्री विशेष को हटा सकते हैं या नहीं? तो दोस्तों ये तभी हटाया जा सकता है जब प्रधानमंत्री की सलाह होती है तो हटाया जा सकता है मंत्री विशेष को। तो ध्यान में रखिए इस बात को। आगे है आपका, जब उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति पद का भार ग्रहण करता है तो बताना है राज्यसभा को दूसरा अध्यक्ष चुनना पड़ता है या फिर राज्यसभा को अध्यक्ष का पद खाली अवश्य रहना चाहिए, या फिर राज्यसभा के बैठकों की अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। क्या होगा दोस्तों जब उपराष्ट्रपति जो है राष्ट्रपति पद का भार जो है ग्रहण करेगा तो क्या होगा? दोस्तों जब भी उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति पद का भार ग्रहण करता है तो जरूरी है कि राज्यसभा का अध्यक्ष पद खाली रहना चाहिए और अवश्य खाली रहना चाहिए। तो इसका बी सही जवाब हो जाएगा। आगे है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय न्यायपालिका का विशिष्ट अभिलक्षण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन भारतीय न्यायपालिका का विशिष्ट अभिलक्षण नहीं है? यह स्वतंत्र एवं मुक्त होता है, यह संवैधानिक का अंतरिम व्याख्याकार है, या फिर यह एकल समन्वित तंत्र है, या फिर यह सर्वोच्च विधि निर्मात्री संस्था है। क्या होगा दोस्तों? भारत न्यायपालिका का विशिष्ट अभिलक्षण जो नहीं है वो पूछा गया है आपको। तो यहाँ पर जो है तीन जो है हैं, यहाँ पर डी नंबर का जो है नहीं है, तो सही जवाब आपका हो जाएगा डी। यह सर्वोच्च विधि विनिर्मात्री संस्था है, तो ये बात गलत है, तो गलत आपको चुनना था तो डी हो जाएगा। आगे है, वित्त के संदर्भ में संविधान ने, वित्त के संदर्भ में संविधान ने राज्यों के अनुकूल, राज्यों के अनुकूल बंटवारा किया है, केंद्र के अनुकूल बंटवारा किया है, या फिर बंटवारा वित्त आयोग पर छोड़ दिया गया है, या फिर केंद्र और राज्य के मध्य समान रूप से बंटवारा किया गया है। क्या होगा दोस्तों वित्त के संदर्भ में संविधान ने वित्त आयोग पर बंटवारा के भार को छोड़ दिया गया है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा सी। आगे है दोस्तों, ग्राम सभा का सदस्य सामान्यतः कौन होता है? ग्राम सभा का सदस्य सामान्यतः रूप से अगर बात करें तो कौन होता है? ग्राम संबंधित जो भी ग्रामों के परिवार के मुखिया हैं, या फिर संबोधित ग्रामों के समस्त मतदातागण, या ग्रामों में समस्त वयस्क पुरुषगण, या फिर नामित सदस्यगण। तो ये तो होगा नहीं, ये भी होगा नहीं। यहाँ पर पूछ एक और है ऑप्शन, ये ऑप्शन है आपका बी नंबर का, और यहाँ पर कहा जा रहा है संबंधित ग्रामों में समस्त मतदाता। तो दोस्तों क्वेश्चन को फिर से एक बार पढ़िए, ग्राम सभा का सदस्य सामान्यतः कौन होता है? सदस्य यहाँ पर पूछा गया है, तो इसका सही जवाब दोस्तों हो जाएगा संबंधित ग्रामों में समस्त मतदाता, तो बी सही जवाब हो जाएगा। आगे है दोस्तों, भारत में मतदाताओं का पंजीकरण करवाना उत्तरदायी है। किसका दोस्तों ये काम है कि भारत में जो भी मतदाता है उसका रजिस्ट्रेशन करवाएं, किसका काम है? तो दोस्तों ये होता है निर्वाचन आयोग का काम है, डी सही जवाब हो जाएगा। पंचतंत्र के लेखक कौन है दोस्तों? काफी इंपॉर्टेंट है, हिंदी गद्य से क्वेश्चन है ये आपका, गद्य पद से। दोस्तों पंचतंत्र के लेखक जो हैं विष्णु शर्मा जी हैं, ये सही जवाब हो जाएगा। बोर्ड एग्जाम में भी बार बार पूछा जाता है। भारत के संघ में सिक्किम एक नया राज्य डैश संशोधन अधिनियम डैश में हुआ था। बताना है दोस्तों, भारत के संघ में सिक्किम एक नया राज्य हुआ था, कौन से संशोधन में हुआ था या फिर कौन से ईस्वी में हुआ था? ईस्वी से तो दोस्तों पता नहीं चलेगा, संशोधन बताइए कि कौन सा संशोधन। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो 36वां संविधान संशोधन में जो है सिक्किम एक नया राज्य बना था और ये 1975 में हुआ था, तो सी सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, भारत का संघ क्या है बताइए। भारत के संघ के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? भारत का क्षेत्र पर्यायवाची है या फिर उन राज्यों को समाहित करता है जो संघीय व्यवस्था के सदस्य हैं, या फिर भारत के राज्य एवं संघों संघ जो है शासित प्रदेशों के को शामिल किए हैं, या फिर केंद्रीय स्तर पर प्रशासित प्रदेशों को सम्मिलित किए हैं। क्या होगा?
भारत का संघ। दोस्तों भारत एक संघ होगा ऐसा भी कहा गया है, तो निश्चित रूप से यह जो है भारत जो है राज्यों एवं संघों शासित, जो संघ शासित प्रदेश है तो वो भी शामिल किए गए हैं, तो इसलिए इसका सही जवाब सी हो जाएगा, भारत एक संघ होगा। और ये दोस्तों बताना है कमेंट करके कि भारत एक संघ होगा किस अनुच्छेद में कहा गया है, पूरा डिटेल से आप जरूर लिखिएगा, हम भी थोड़ा समझ लेंगे, हमको भी कंफ्यूजन है। आगे है दोस्तों, आगे दोस्तों आपका है शीर्षक स्वतंत्रता का अधिकार में बताना है कि जो अधिकार नीचे में वर्णित किया गया है कौन सा सम्मिलित नहीं है, कौन सा सम्मिलित नहीं है। पहला ऑप्शन कुछ मामलों में गिरफ्तारी एवं निरोध से बचाव, ये तेईस या चौबीस में है। उसके बाद भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ये भी वर्णित किया गया है। जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता का बचाव, ये भी किया गया है। विवेक की स्वतंत्रता, इसे वर्णित नहीं किया गया है, तो डी सही जवाब हो जाएगा। आगे दोस्तों, एकत्रित होने के नागरिकों के अधिकार पर लागू बुनियादी शर्त यह है कि सभा होनी चाहिए। एकत्रित होने के नागरिकों के अधिकार पर लागू बुनियादी बुनियादी शर्त जो होनी चाहिए वह यह होनी चाहिए कि सभा होनी चाहिए। पहला ऑप्शन है आपका रचनात्मक उद्देश्य के लिए, शांतिपूर्ण शांतिपूर्ण और शस्त्रहीन उद्देश्य के लिए, या फिर अहिंसक, या फिर शांतिपूर्ण। क्या होगा? कोई एक होगा दोस्तों, हिंसक अहिंसक। तो अहिंसक तो केवल नहीं हो सकता है, केवल और केवल शांतिपूर्ण भी नहीं हो सकता है, केवल और केवल रचनात्मक उद्देश्य भी नहीं हो सकता है, बल्कि शांतिपूर्ण उद्देश्य होना चाहिए और शस्त्र विहीन उद्देश्य होना चाहिए, तो बी सही जवाब हो जाएगा। आगे है, भारतीय संविधान घोषणा करता है कि जीवन और स्वतंत्रता की रक्षा। पहला ऑप्शन, केवल विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुरूप ही वापस ली जा सकती है। दूसरा, किसी दशा में वापस नहीं ली जा सकती है। तीसरा, राष्ट्रपति के आदेश से आपातकाल के समय वापस ली जा सकती है, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। क्या होगा दोस्तों सही जवाब? भारतीय संविधान घोषणा करता है कि जीवन और स्वतंत्रता की रक्षा से संबंधित कौन सा ऑप्शन सही होगा? दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो केवल विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुरूप ही वापस ली जा सकती है और दूसरा कोई चारा नहीं है, तो इसका ये सही जवाब हो जाएगा।
आगे है सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन 2002 जो आयोजित हुआ था, कहाँ आयोजित हुआ था? काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सतत विकास पर संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन हुआ था 2002 में, बताना है कहाँ हुआ था। दोस्तों दक्षिणी अफ्रीका में हुआ था, जोहान्सबर्ग में, तो इसका सही जवाब सी हो जाएगा। आगे है विश्व खाद्य कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? विश्व खाद्य खा-, कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बर्लिन में, इटली में, जिनेवा में या फिर न्यूयॉर्क में? दोस्तों इस तरह से बताते चलिए। वीडियो को जो भी अभी तक लाइक नहीं किए हैं लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, आपका लाइक हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो लाइक ज़रूर कीजिए। नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाने के बाद ऑल पर ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा। इस तरह से कोई भी वीडियो आपका मिस नहीं होगा। दोस्तों विश्व खाद्य कार्यक्रम का मुख्यालय इटली में स्थित है। आगे है भारत का एकमात्र राज्य कौन सा है जहां समान आचार संहिता यानी कॉमन सिविल लागू है? अब तो उसे भी जो है हटा दिया गया है, आप सभी को पता है, या हटाया है कि नहीं हटाया है। और इसके संबंध में दोस्तों गोवा लिया है सही जवाब, आपको बताना है कि इसका सही जवाब क्या होगा। आगे है एथेंस ओलंपिक खेल 2004 में भारत के लिए पहला पदक जीता गया था, किसके द्वारा जीता गया? एथेंस ओलंपिक खेल होता है या 2004 में आयोजित हुआ था, बताना है 2004 में भारत के लिए पहला पदक जीता गया किसके द्वारा? अंजू बॉबी जॉर्ज के द्वारा, मेजर राज्यवर्धन सिंह राठौड़ के द्वारा, या फिर अभिनव बिंद्रा के द्वारा, या प्रतिमा कुमारी के द्वारा। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो मेजर राज्यवर्धन सिंह राठौड़ के द्वारा जो है ये जो है एथेंस ओलंपिक खेल 2004 में भारत के लिए पहला पदक जीता गया था। आगे है नौसेना के नवयुक्त प्रमुख कौन है? नौसेना के नवयुक्त प्रमुख कौन है? दोस्तों अब चेंज भी हो गया होगा, ये पुराना क्वेश्चन है, तो इसका सही जवाब जो लिया है एडमिरल अरुण प्रकाश। क्या हो जाएगा? एडमिरल अरुण प्रकाश वर्तमान में चेंज भी हो गया है। आगे है दोस्तों भारत में प्रधानमंत्री के कार्यकाल की अवधि कितनी होती है?
भारत में प्रधानमंत्री के कार्यकाल की अवधि कितनी होती है? दोस्तों समान रूप से बात करें तो पाँच वर्ष होती है, लेकिन जब बीच में कभी अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है या फिर पाँच वर्ष से पहले बहुमत समाप्त हो जाती है तो उससे पहले भी इस्तीफा देना पड़ता है। तो दोस्तों इसका सही जवाब ए होनी चाहिए, लेकिन जवाब जो लिया है वो डी लिया है। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि इसका सही जवाब क्या होगा। इसका ए होनी चाहिए। आगे है, यदि महालेखा परीक्षक त्यागपत्र देना चाहता है तो वह त्यागपत्र संबंध संबोधित करता है। ठीक, किसको संबोधित करेगा? राष्ट्रपति को, प्रधानमंत्री को, या फिर अगला ऑप्शन भी देख लेते हैं। अगला ऑप्शन है लोकसभा के अध्यक्ष को या फिर वित्त मंत्री को। लोकसभा के अध्यक्ष को या फिर वित्त मंत्री को। किसको महालेखा परीक्षक त्याग पत्र दे सकता है या संबोधित कर सकता है? तो दोस्तों सही जवाब हो जाएगा राष्ट्रपति को संबोधित करेगा। आगे है, सामान्यतया जो नॉर्मल रूप से है समस्त महत्वपूर्ण निर्णय लिए जाते हैं। किसके द्वारा महत्वपूर्ण निर्णय लिए जाते हैं नॉर्मल रूप से? प्रधान, ये मंत्रिपरिषद द्वारा, कैबिनेट द्वारा, प्रधानमंत्री द्वारा या प्रधानमंत्री एवं संसदीय सचिवों द्वारा। दोस्तों नॉर्मल रूप से जो भी इम्पोर्टेंट निर्णय होते हैं वो कैबिनेट के द्वारा लिया जाता है। बी सही जवाब हो जाएगा। आगे है, एक धन विधेयक और एक वित्त विधेयक में क्या अंतर है? एक धन विधेयक और एक वित्त, ये जो है वित्त विधेयक में क्या अंतर है? सभी ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। वित्त विधेयक केवल एक सामान्य विधेयक है। वित्त विधेयक को राज्यसभा में प्रस्तावित किया जा सकता है। वित्त विधेयक को राज्यसभा के द्वारा प्रभावपूर्ण ढंग से अस्वीकृत किया जा सकता है, जबकि धन विधेयक को अस्वीकृत नहीं किया जा सकता है, या फिर कोई भी अंतर नहीं है। क्या होगा दोस्तों इसका सही जवाब? बिल्कुल दोस्तों आप में से जो भी सी ले रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है। वित्त विधेयक को राज्यसभा के द्वारा प्रभावपूर्ण ढंग से अस्वीकृत किया जा सकता है, लेकिन धन विधेयक को अस्वीकृत नहीं किया जा सकता है। आगे है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक संबंधित है। नियंत्रक और महालेखा परीक्षक संबंधित है व्यवसाय सलाहकार समिति से, सार्वजनिक उपक्रमों की समिति से, ले, लोक लेखा समिति से या फिर संसद से।
नियंत्रक और महालेखा परीक्षक किससे संबंधित है? दोस्तों लोक लेखा समिति से संबंधित है, ध्यान में रखिए, सी सही जवाब हो जाएगा। आगे दोस्तों आपका साइंस और मैथ से क्वेश्चन है, तो मैथ वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने में टाइम लगेगा, तो आप जो है केवल अभी साइंस के क्वेश्चन को देखिए और इसका पीडीएफ टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा। और मैथ का काफ़ी इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चन इसमें सेलेक्ट किया गया है, तो आप इसे ज़रूर प्रैक्टिस कीजिएगा दोस्तों। यह है आपका पार्टनरशिप से क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल रूप में बन जाएगा। यहाँ पर कह रहा है संजय अठारह हज़ार रुपया लगाकर व्यापार आरंभ करता है, तो संजय जो है आरंभ करता है और दीपक आरंभ करता है, दो व्यक्ति है तो कोई दिक्कत नहीं। ये अठारह हज़ार रुपया लगाता है। इसके बाद दीपक कहता है चार माह बाद, इसका मतलब चार माह तो ये रह चुका है। उसके बाद ये कितना लगाता है, चौबीस हज़ार रुपया लगाता है। कहता है वर्ष के अंत में इतना रुपया प्राप्त होता है, इसका मतलब ये आया कितना, चार महीना के बाद तो आठ महीना रहा और ये बारह महीना रहा। अनुपात निकाल लीजिए, अब इसी अनुपात में लाभ को भी बांटेगा, तो यहाँ पर जोड़ लीजिए टोटल अनुपात में लाभ कितना हो जाएगा, नौ आठ सत्रह हो जाएगा, ठीक ना, लेकिन है कितना, सत्रह हज़ार आठ सौ पचास। तो इस तरह से आठ अनुपात का वैल्यू कितना होगा, तो इस तरह से आप निकाल लीजिए। आगे है निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए चार समीकरणों में से कौन तीन अन्य समीकरण से अलग है, तो इसे सॉल्व करना पड़ेगा। छोटा छोटा समीकरण है, गुना भागा ही है, कोई दिक्कत नहीं होगा। आगे आपका रेशियो प्रोपोर्शन से है, तो ए बी सी दिया हुआ है, ए बी दिया हुआ है, बी सी दिया हुआ, ए बी सी निकालना है, बहुत सिंपल निकल जाएगा। आगे है दोस्तों ये भी आपका जो है रेशियो प्रोपोर्शन से ही दिया हुआ है। तो इस तरह से बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब सेलेक्ट किया गया है, तो आप इसे ज़रूर सॉल्व कीजिएगा। थोड़ा देखने में लॉन्ग है लेकिन बहुत छोटा छोटा में बन जाएगा क्वेश्चन। चलिए हम बढ़ते हैं साइंस के क्वेश्चन की ओर। आगे दोस्तों एक आपका जो है सिंपल इंटरेस्ट से क्वेश्चन है, और दोस्तों सिंपल इंटरेस्ट से कंपाउंड इंटरेस्ट से छोटा छोटा क्वेश्चन पूछा जाता है और हम लोग तैयारी करने लेते हैं एडवांस लेवल का। तो दोस्तों एग्जाम के दृष्टिकोण से ही केवल आप तैयारी करें अगर आप एग्जाम निकालना चाहते हैं तो। यहाँ पर जैसे कि है पाँच प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से जो है तीन वर्ष में ब्याज कितना होता है साठ रुपया, तो वहाँ पर पूछा जा रहा है मूलधन क्या होगा। तो दोस्तों आ, इस दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, पंद्रह प्रतिशत हो जाएगा, पंद्रह प्रतिशत ब्याज, लेकिन है कितना ब्याज साठ रुपया है, एक प्रतिशत का वैल्यू कितना हो जाएगा चार रुपया हो जाएगा। इसका मतलब है हंड्रेड प्रतिशत का वैल्यू क्या हो जाएगा चार सौ रुपया हो जाएगा, चार सौ रुपया आंसर हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, आप इसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिए और इसका जवाब दीजिए क्या होगा। एक विद्युत चुंबक की शक्ति बढ़ाई जा सकती है, एक विद्युत चुंबक है, अगर आपको उसकी शक्ति बढ़ानी है तो आप क्या करेंगे? धारा को बढ़ा देंगे, चक्रों की संख्या को घटा देंगे, या कुंडली के लिए पतले तार का प्रयोग करेंगे, या फिर इसे पूर्व से पश्चिम दिशा में रख कर के करेंगे। क्या होगा दोस्तों यदि आपको विद्युत चुंबक की शक्ति बढ़ानी है? दोस्तों बिल्कुल सिंपल है, यदि धारा के मान को बढ़ा देंगे तो विद्युत चुंबक की शक्ति भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। आगे है एक सेल का ईएमएफ इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, आप पढ़े होंगे, ट्वेल्थ में भी पढ़े होंगे ईएमएफ। बताना है ईएमएफ क्या है, सदिश राशि, अदिश राशि, जल के मापन हेतु इकाई है, या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों अगर सही जवाब की बात करें तो सही जवाब हो जाएगा अदिश राशि। क्या हो जाएगा? अदिश राशि। ध्यान में रखिए, यह सलाह नहीं दी जाती है कि एक साथ अनेक विद्युत उपकरणों को एक ही प्लग बिंदु से जोड़े जाएं, क्योंकि परिणाम क्या होता है, वोल्टेज में वृद्धि होती है, धारा में कमी होती है, भार में वृद्धि होती है, प्रतिरोध में कमी होती है। दोस्तों एक ही प्लग से विभिन्न सारे युक्तियों को नहीं जोड़ा जाए, ये जो है निर्देश कह सकते हैं कि नियम भी है। क्यों? क्योंकि धारा में कमी हो जाती है। मानक ताप एवं दाब पर 20 ग्राम हाइड्रोजन गैस के आयतन की गणना लीटर में करेंगे तो कितना लीटर होगा? दोस्तों बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप इसे जो है अलेवन ट्वेल्थ में बनाए भी होंगे, और इसका डायरेक्ट आंसर है दोस्तों 224 लीटर। जो नॉर्मल में यूज करते हैं समान स्टैंडर्ड वैल्यू 224 लीटर होता है। आगे है, एक परमाणु बम के विस्फोट में अपार ऊर्जा विस्तृत होती है, यह मुख्यतः होती है भारी परमाणु के हल्के परमाणु में बदलने के कारण, या फिर आरंभ के पदार्थ के द्रव्यमान की अपेक्षा कम द्रव्यमान वाले पदार्थ के उत्पादन के कारण, या फिर न्यूट्रॉन मुक्त होने के कारण, या फिर इलेक्ट्रॉन मुक्त होने के कारण। क्या होगा दोस्तों इसका सही जवाब? दोस्तों सी डी तो होगा नहीं, इसका तो कोई गुंजाइश ही नहीं है। भारी हल भारी परमाणु हल्के परमाणु में टूटता है तो भी अपार ऊर्जा विस्तृत होती है, लेकिन दोस्तों उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपका ये है, आरंभिक पदार्थ के द्रव्यमान की अपेक्षा कम द्रव्यमान वाले पदार्थ जब उत्पादित होते हैं तो जो है विस्तृत ऊर्जा, अपार ऊर्जा जो है मतलब कि बनते हैं। आप पढ़े ही होंगे जब एक भारी नाभिक जो है हल्के नाभिक में टूटता है तो ऊर्जा का उत्सर्जन होता है।
नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन में आप सभी पढ़े होंगे। आगे है दोस्तों, मानव निर्मित क्या है? Plutonium U ninety two two thirty five, जिसका जो है उपयोग हाइड्रोजन बम में, परमाणु बम में किया जाता है, यूरेनियम का प्रयोग, या बिजली उत्पादन में भी किया जाता है, या फिर थोरियम या फिर रेडियम। दोस्तों मानव निर्मित जो है वो आपका प्लूटोनियम है, ए सही जवाब हो जाएगा। घाव का शीघ्रता से भरना हो जाता है, घाव का शीघ्रता से भरना हो जाता है विटामिन ए से, विटामिन सी से, विटामिन ई से या फिर विटामिन के से। घाव को भरने में मदद करता है कौन सा विटामिन? विटामिन सी हो जाएगा दोस्तों, सी सही जवाब, बी सही जवाब यानी कि सी। आगे है ऊर्जा संचित होती है, ऊर्जा संचित होती है, बहुत बार टेंथ क्लास में भी पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में, ऊर्जा संचित होती है। दोस्तों ऊर्जा जो संचित होती है एटीपी में संचित होती है, ध्यान रखिए, सी सही जवाब हो जाएगा। आगे है निम्नलिखित में हाइड्रोजन, सॉरी निम्नलिखित में किसमें सर्वाधिक नाइट्रोजन होती है? बताना है किसमें सर्वाधिक नाइट्रोजन होती है, अमोनियम सल्फेट, यूरे, यूरिया में, या फिर अमोनिया क्लोराइड में, या फिर सोडियम नाइट्रेट में। नाइट्रोजन की दोस्तों बात की जा रही है। दोस्तों सही जवाब हो जाएगा यूरिया में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन होगा। आगे है, आगे दोस्तों आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंबाई के निम्नलिखित मापन में प्रतिशत त्रुटि ज्ञात कीजिए। दोस्तों इसमें कुछ जो है त्रुटिपूर्ण ऑप्शन है, यहाँ पर जो आपको करना क्या है, ये जो लाइन दिया गया है इसको आपको परसेंटेज में बदलना है, कोई एक सही होगा तीन गलत होगा, लेकिन यहाँ पर पूछा जा रहा है त्रुटि ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों आप इसको क्या कीजिए, परसेंटेज में कन्वर्ट कीजिए। तो यहाँ पर देखिए जीरो दशमलव छः दो सेंटीमीटर, इसको परसेंटेज में बदलेंगे तो इसका इकाई भाग, इकाई भाग क्या होगा, एक होगा, बट्टे क्या हो जाएगा, बासठ हो जाएगा। या अगर दशमलव लगाएंगे यहाँ पर तो यहाँ पर भी हमको क्या करना पड़ेगा, दशमलव लगाना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं। तो इकाई भाग इतना में है तो हंड्रेड में कितना होगा दोस्तों, तो सभी का तो सेम है, तो सभी का इधर तो सेम होगा ही। हम क्या करेंगे, इसी को बदलना शुरू करेंगे। तो इसका इकाई भाग निकालेंगे तो ये हो जाएगा दोस्तों कितना, एक बटे छः सौ तेईस, या नहीं तो दशमलव लगाएंगे तो यहाँ पर जीरो जीरो, यहाँ पर भी दशमलव लग जाएगा, तो हंड्रेड में कितना होगा। तो दोस्तों जैसे ही आप भाग दीजिएगा तो ये आ जाएगा आपको जीरो दशमलव एक छः परसेंट आ जाएगा। कहने का मतलब सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा, तो सी इस तरह से सही जवाब हो जाएगा।
आगे दोस्तों आपका क्वेश्चन है, एक मैकेनिक 150 न्यूटन बल के द्वारा एक नोट को खोल सकता है, ठीक ना। इसका मतलब है 150 न्यूटन बल के द्वारा एक नोट को खोलता है, जबकि वह हत्थे यानी कि 40 सेंटीमीटर लंबे हत्थे लीवर का प्रयोग करता है। जैसे कि होता है, मान ली कि रिंच होता है तो उसका लंबाई कितना है, 40 सेंटीमीटर है। तो फोर्स को बढ़ाने के लिए अगर लंबाई को बढ़ा दिया जाए तो फोर्स कम भी रहेगा तो भी नोट खुल जाएगा। तो इस तरह से 150 न्यूटन का बल लगाता है तो 40 सेंटीमीटर लंबे एक लीवर हत्थे का प्रयोग करके खोल लेता है। तो यहाँ पर क्या कीजिए, 40 सेंटीमीटर को मीटर में बनाइए तो यहाँ पर दशमलव चार हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। आपको पूछा जा रहा है यदि वह इस नोट को 50 न्यूटन बल के द्वारा खोलना चाहे तो आपको बताना है कितने मीटर लंबे या कितने लंबे लीवर हत्थे का प्रयोग करना पड़ेगा। इसको एक्स मान लीजिए, 50 तिया कितना हो जाएगा, 150 हो जाएगा, और यहाँ पर चार तिया बारह हो जाएगा। कहने का मतलब एक दशमलव दो मीटर में ये हुआ। क्या हुआ, मीटर में, क्योंकि इसको हम मीटर में बदल चुके हैं। तो या कह सकते हैं 120 मीटर कह सकते हैं, 120 सेंटीमीटर कह सकते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डी सही जवाब हो जाएगा आपका। आगे है, एक पुल से एक पत्थर को नदी में स्वतंत्र रूप से छोड़ दिया जाता है। यदि यदि यह नदी में जल के सतह को स्पर्श करने में पाँच सेकंड का समय लेता है तो जल के सतह से पुल की ऊंचाई ज्ञात करें। दोस्तों आप ट्वेल्थ में पढ़ चुके होंगे इस टाइप का क्वेश्चन, या फिर आपको नाइन्थ में भी आपको पढ़ने को मिला होगा गुरुत्वाकर्षण में, ट्वेल्थ में तो नहीं, नाइन्थ में और अलेवंथ में मिला होगा। तो दोस्तों इसको थोड़ा सॉल्व करना पड़ेगा। यहाँ पर जो आपको दिया हुआ है एस, ये हो जाएगा दूरी, उसके बाद आपको प्रारंभिक वेग यू हो जाएगा, टी आपका समय हो जाएगा, और स्मॉल जी का यूज करना पड़ेगा क्योंकि नीचे गिराया जा रहा है तो गुरुत्वीय त्वरण हो जाएगा। तो आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं, एस इक्वल टू निकाल लीजिए, दूरी हो जाएगा, एस इक्वल टू क्या होता है, एस इक्वल टू होता है U T plus half G T square होता है, ठीक ना। तो आप इस पर बैठा दीजिए तो यू टी, तो यू का वैल्यू जीरो हो जाएगा क्योंकि प्रारंभिक वेग जीरो, ये भी आपका जीरो, यहाँ पर बच जाएगा हाफ, जी का वैल्यू लगा दीजिए नाइन पॉइंट एट और टी का वैल्यू लगा दीजिए पाँच सेकेंड है तो पच्चीस। अब दोस्तों आप इसे दो से काट लीजिए तो ये हो जाएगा दो चौके आठ, दो नम्मा अठारह। अब इसमें आप पच्चीस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक ना। पच्चीस से जैसे ही आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा बारह सौ पच्चीस। एक दशमलव था लास्ट में तो दशमलव यहाँ पर आ जाएगा। इस तरह से ए इसका सही जवाब हो जाएगा। आप इसे खुद से सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा।
आगे है दोस्तों, पाँच डिग्री फ़ारेनहाइट को केल्विन स्केल में बदलिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों क्वेश्चन है और हर एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। फ़ारेनहाइट से केल्विन में बदलिए, केल्विन से फ़ारेनहाइट में बदलिए, कभी सेल्सियस में बदलिए, कभी कुछ में बदलिए। तो गूगल पर एक बार सर्च करके इस टॉपिक को आप सभी जरूर क्लियर कर लीजिएगा, बहुत ही हेल्पफुल टॉपिक है। आपको पता है दोस्तों C by five equal to होता है F minus thirty two by में होता है नाइन, और फाइव को हटाइएगा तो दूसरे साइड आएगा तो इधर मल्टीप्लाई में हो जाएगा। तो सबसे पहले आप सी निकाल लीजिए। तो एफ का मान यहाँ पर पाँच है, पाँच में से बत्तीस जाएगा, कितना हो जाएगा सत्ताईस, माइनस में सत्ताईस होगा, नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा तो तीन बार में ये कट जाएगा, पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा। तो कहने का मतलब माइनस सी इक्वल टू हो जाएगा माइनस पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक, ध्यान में रखिए। इसके बाद दोस्तों आपको केल्विन में चाहिए, इसको मान लीजिए तत्काल आप क्या टी मान लीजिए, तो ये होता है दो सौ तिहत्तर प्लस कर दीजिए आप जो अभी निकला है पंद्रह, उसको जोड़ दीजिए। तो ये क्या हो, तत्काल मान करके चलते हैं, सी सी वैल्यू माने हैं तो सी को जोड़ देंगे। तो दो सौ पंद्रह में आप, सॉरी पंद्रह में आप माइनस पंद्रह में आप दो सौ तिहत्तर को जोड़िएगा तो ये घट जाएगा, दो सौ अंठावन हो जाएगा, ठीक ना। तो अब आपको देखना है दो सौ अंठावन कहाँ पर है, तो डी आपका सही जवाब हो जाएगा। सॉल्व कर लीजिएगा आप खुद से। जब एक वस्तु को 75 डिग्री कोण पर झुकी हुई दो समतल दर्पण के बीच रखा जाता है तो प्रतिबिंब की संख्या क्या होगी। काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों आपका क्वेश्चन है। ये हम आपको जब साइंस का सीरीज चल रहा था फिजिक्स का, उसमें बताए थे प्रतिबिंबों की संख्या निकालने के लिए। ये होता है 360 बटे थीटा माइनस वन, क्योंकि ये अगर विषम संख्या आती है तो उसमें से क्या करते हैं, एक घटा लेते हैं, ठीक ना। तो यहाँ पर जो है आपको क्या दिया गया है, दो समतल दर्पण के मध्य में रखा जाता है, तो यहाँ पर तो डायरेक्ट आपका माइनस वन लगेगा ही। तो यहाँ पर थीटा कितना है, पचहत्तर डिग्री है, पचहत्तर से भाग दीजिएगा 360 में, चार दशमलव आठ बार में कटेगा, इसमें से एक माइनस कीजिएगा तीन दशमलव आठ होगा, तो दशमलव के बाद जो संख्या होती है वो इनवैलिड होती है, तो तीन आपका सही जवाब हो जाएगा। तो सही जवाब क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। आगे है जिप्सम का प्रयोग उस प्रकार के मृदा में किया जाता है जो लवणीय होता है, या फिर जल जमाव में वाले में होता है, या फिर मृतिका होता है, या फिर क्षारीय होता है। क्या होगा दोस्तों, जिप्सम का प्रयोग उस प्रकार के मृदा में किया जाता है जिस आ, किस प्रकार की मृदा में, जहां लवणीय होता है, तो इसका ए सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संचित खाद्यान्न की क्षति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारक उत्तरदायी होता है? बताइए। संचित खाद्यान्न की क्षति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारक सर्वाधिक उत्तरदायी होता है? चलिए बढ़ते हैं ऑप्शन की ओर। पहला ऑप्शन है अन्न में नमी की मात्रा, अन्न में नमी की मात्रा के कारण, पर्यावरण की आर्द्रता या पर्यावरण का तापक्रम, या फिर खाद्य पदार्थों का वायुकरण। क्या होगा दोस्तों सही जवाब? क्वेश्चन आपके सामने था और क्वेश्चन इस तरह से था, संचित खाद्यान्न की क्षति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारक सर्वाधिक उत्तरदायी होगा? दोस्तों सही जवाब हो जाएगा अन्न में नमी की मात्रा के कारण। ध्यान में रखिए। आगे है त्वचा में अतिरिक्त, त्वचा में अतिरिक्त रंजनक का उत्पादन उत्प्रेरित होता है मुख्यतया किस कारण से? व्यायाम के कारण से, विटामिनों के कारण से, पराबैंगनी किरणों के कारण से, या फिर अवरक्त किरणों के कारण से। त्वचा में अतिरिक्त रंजनक का उत्पादन होता है तो बताना है इसके लिए कौन सा कारक उत्तरदायी है। सभी ऑप्शन दोस्तों आपके सामने है, क्या होगा सही जवाब? दोस्तों विटामिन के कारण से त्वचा में अतिरिक्त रंजनक का उत्पादन होता है। आगे है टाइफाइड के संक्रमण में बचाव का सर्वाधिक सुगम उपाय क्या है? टाइफाइड के संक्रमण में बचाव का सर्वाधिक सर्वोत्तम या सुगम उपाय क्या है? टाइफाइड से कैसे बचा जा सकता है? पीने के पानी को उबालकर पीना, पर्याप्त मात्रा में ताजे फल और सब्जी को खाना, टीकाकृत होना या फिर भोजन गर्म करके खाना। दोस्तों टाइफाइड के संक्रमण में बचाव का तो दोस्तों टीकाकरण कीजिए। क्या करना? टीकी टीकाकरण करना। तो सी सही जवाब हो जाएगा। आगे है पाँच वर्ष की आयु में किसी बच्चे को सामान्यतया कितने दांत होते हैं? काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। नॉर्मल रूप में बताना है कि पाँच वर्ष का जो बच्चा है आ, कितने दांत होते हैं सामान्य रूप में। दोस्तों सही जवाब हो जाएगा बीस दांत होते हैं। कितने दांत होते हैं? बीस दांत होते हैं। आगे है आगे है दोस्तों, फोटोग्राफ के प्लेटों को काले कागज से क्यों ढका जाता है? कमेंट बॉक्स में इसका जवाब दीजिए। बहुत ही थोड़ा लॉन्ग इसका जो है आ, मतलब ऑप्शन है, तो सीधा हम आंसर ले लेते हैं। दोस्तों इसलिए जो है काले कागज़ से ढका जाता है क्योंकि प्लेट पर फैला सिल्वर ब्रोमाइड प्रकाश के प्रति ज़्यादा संवेदनशील होता है और काले कागज़ प्रकाश क्या करता है, प्रकाश से इसके संपर्क को रोके रहता है। तो इसका सही जवाब ए हो जाएगा।
आगे है आवर्त सारणी से दोस्तों आपका क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, तो ध्यान में रखिए आवर्त सारणी के क्वेश्चन को आप सभी देख लीजिए। वीडियो इस पर आपको यूट्यूब पर बहुत सारे मिल जाएंगे। तो इस तरह से रणनीति तैयार कीजिए, रणनीति के अनुसार आप अपने स्टडी को जारी रखिए। कंटेंट आपको हमारे चैनल या फिर और भी चैनल है बहुत सारे, वहाँ पर भी मिल जाए। आपके साथ अगर बुक है तो आप बुक से भी तैयारी कर सकते हैं। Self study is the best study. दोस्तों आवर्त सारणी के वर्ग एक के तत्व हैं। आवर्त सारणी वर्ग एक के तत्व हैं, सामान्य रूप से तत्व हैं, संक्रमण तत्व है, क्षार तत्व है, धातु है या फिर लेंथेनॉइड्स हैं। क्या होगा दोस्तों? दोस्तों लेंथेनॉइड्स तो होगा नहीं, संक्रमण तत्व भी ये नहीं होगा, सामान्य तत्व और क्षार तत्व में बताना है क्या होगा। वर्ग एक पूछा जा रहा है दोस्तों, तो वर्ग एक के हो जाएगा क्या? क्षार धातु हो जाएगा। आगे है के सी एल ओ थ्री के कितनी मात्रा को गर्म करें कि उतनी ही ऑक्सीजन की प्राप्ति होवे जितनी ऑक्सीजन वृद्धि कार्बन के सी ट्वेल्व ग्राम को, जो बारह ग्राम होता है, उसको जलाने के लिए आवश्यक होती है। क्या होगा दोस्तों इसका सही जवाब? सभी ऑप्शन आपके सामने है। के सी एल ओ थ्री के कितने ग्राम को, दोस्तों के सी एल ओ थ्री के इक्यासी दशमलव यानी कि आठ एक दशमलव छः छः ग्राम को गर्म करेंगे तो उतनी ही ऑक्सीजन की प्राप्ति होगी जितनी कि ऑक्सीजन शुद्ध कार्बन के बारह ग्राम को जलाने के लिए जरूरी होता है। आगे है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, इससे रिलेटेड और चार पांच क्वेश्चन होंगे, उसे आप जरूर देख लीजिएगा, या फिर इस पर हम वीडियो बनाए हुए हैं, केमिस्ट्री का सीरीज देख लीजिएगा। एक्सेलेंट बुक से काफ़ी इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चन दे चुके हैं। एल्केन के प्रतिनिधित्व करने वाला सामान्य सूत्र क्या है? एल्केनो। इसमें भी देखिए बहुत सारे कमेंट गलत आएंगे। एल्केन, एल्काइन इस तरह से होता है, एल्काइल होता है। एल्काइल का जो होता है C N H two N plus one होता है एल्काइल का। एल्केन का जो होता है, जो पूछा गया है, C N H two N plus two होता है। एल्किन जो होता है C N H two N होता है, ठीक ना। तो इस तरह से ये आपका एल्काइल ग्रुप हो जाएगा। तो यहाँ पर सही जवाब सी होगा। आगे है प्राकृतिक क्लोरीन में क्लोरीन के दो समस्थानिक होते हैं, एक सी पैंतीस और दूसरा सी सैंतीस होती है। एक में पचहत्तर दशमलव पाँच प्रतिशत और एक में चौबीस दशमलव पाँच प्रतिशत प्राप्त है। तो आपको बताना है प्राकृतिक क्लोरीन के औसत परमाणु भार की गणना करना है तो कितना होगा। औसत नॉर्मल रूप में आपको एवरेज निकालना है। कमेंट बॉक्स में इसका दोस्तों जवाब दीजिए, लास्ट में अभी इसका आंसर भी हम दे देंगे। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद आप इसके मैथमेटिक्स के क्वेश्चन को जरूर सॉल्व कीजिएगा। इससे पहले तीन ठो वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं, उस वीडियो को जरूर देखिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब है। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किए हैं तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर भी डिस्कस ऐसे वैसे चलते रहता है। तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा पैंतीस दशमलव चार नौ हो जाएगा, डी सही जवाब हो जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा क्योंकि आपका लाइक हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए, ऑल पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा। और दोस्तों जो भी अगर वगैरह न्यूज़ सब भी आती रहती है तो वो सब जानकारी भी हम आप लोगों के साथ शेयर करते रहेंगे। अगर आप पर्सनली कुछ मैसेज करना चाहते हैं या फिर क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर आप एडमिन को मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब का कमेंट अब बंद करने वाले हैं आगे से, क्योंकि कुछ गलत लोग जो हैं आ जाते हैं और गलत गलत कमेंट करते हैं। तो इस तरह से डिमोटिवेट होने का कोई ऑप्शन ही नहीं छोड़ेंगे, जिससे कि निगेटिव लोग निगेटिव बातें करें। नहीं सुनना है, नहीं जवाब देना है। इसलिए यहाँ पर अब कमेंट जो है आप लोगों को आगे के वीडियो से देखने को नहीं मिलेगा। तो निश्चित रूप से आप सभी टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।